से यह वह फ्रेंड्स दिशेसर रहुल वेलकम बेक टू केट्स ट्यर्लर जो डॉट टॉक्पट टूर्ल से रुट तो आज हम देख लेते हैं हमें कौँकोन से एक्सराइजेस करनी हैं सबसे पहले आपके सामने यह दिखाई दे रही है दूसरी एक्सराइज हैं हमारी यह वा पढ़ना सबसे जरूरी है ड्राइंग में देख्या रखा है वह most important है अगर आपको ड्राइंग पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होती है तो आपको design बनाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी okay so drawing पढ़ना और design पढ़ना बहुत जरूरी है okay so friends आईए देखते हैं इस drawing में किस तरह से इसे बनाना है और इसमें क्या क्या दे रख है देखिए एक उक टाइप की दिख रही है मुझे यह so almost इसमें मेरे पास जैसे यह circle दिखाई दे रहा है यहाँ पर एक circle दिखाई दे रह है तो almost circle और arc सही मिलके बनिये ही सारे drawing okay और कुछ distances यहाँ पर दे रखे हैं और एक जैसे की boundary दे रखे है मेरे को rectangle दे रखे है जिसकी जो dimension मेरे कितनी है 45 और 80 की so friends यहाँ पर एक important चीज है कि मुझे origin कौन सा लेना है मैं इस rectangle को बाद में भी बना सकता हूं और most important है मेरे पा मुझे यह बनाना है तो यह rectangle तो मैं बाद भी बना सकता हूं अगर यह आप rectangle बना रहे हो और इससे अगर आप coordinates find out नहीं कर पा रहे तो थोड़ा इसी problem हो जाएगी तो अगर आप इससे simple way में बनाना चाहते हैं तो आप देखिए यहाँ पर मेरे पस एक circle दे रखा है जिसका radius मेरे पास डाय मेरे पास 6 दे रखा है और उसका कुछ distance दे रखा है इस वाली line से और इस circle का भी distance यहाँ से दे रखा है तो इन दोनों के बीच का distance भी calculate हो जाएगा सो मैं क्या करूँगा एक circle होंगा इस origin से और एक circle यहाँ पर एक और लूँगा तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का distance जो होगा मेरे पास 16 हो जाएगा तो यह circle का distance भी आ जाएगा means इन दोनों के बीच का circle distance आ जाएगा मेरे पास और फिर उसके बाद मैं C enter TTR करका यह चीज़ भी बना सकता हूँ so first of all मैं यह चीज़ बना लेता हूँ उसके बाद outer boundary बनाना मेरे लिए ज़्यादा मुश्किल वाला काम नहीं रहेगा so first मैं यहाँ से start करता हूँ so सबसे पहले मेरे पास क्या रहा है C enter 0,0 मेरे पास 6 का डाया था और मैंने 3 का radius ले लिया C enter 0,0 again मेरे पास डाया कितना दे रखा है यहाँ पर मेरे पास radius दे रखा 10 का so R 10 है तो 10 Z enter A enter ओके इस तरह से मेरे पास यह 2 circle आ गए है so मैंने अभी calculate किया था जैसे मेरे पास last line से 26 का distance दे रखा है और last line से इस circle का distance भी कितना दे रखा है 10 दे रखा है it means 26 से अगर मैं 10 को minus करूंगा तो 16 का distance आ गए है तो दोनों circle के बीच में distance कितना है 16 so अभी मेरे यह circle का center कितना आ जाएगा 0,-16 so c enter again 0,-16 circle का डाया यह radius कितना दे रखा है 6 का डाया दे रखा है so d enter करके आप 6 की value भी fill कर सकते हो और simple इसका half radius fill भी कर सकते हो radius कितना fill करने 3 okay so इसी के साथ यहाँ पे एक radius 7 का भी circle दे रखा है so वो भी मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ c enter add the rate 0,-0 last point ही pick कर लेगा वो और 7 का radius है मेरे पास okay so इसी तरह से मेरे पास यहाँ पे एक radius और आ रहा है c enter ttr करके इस radius को मैं लगा सकता हूँ r20 so c enter ttr एक tangent मेरे पास यह आ गया दूसरा tangent मेरे पास यह आ गया और 20 का radius आ गया इसको मैं trim कर लूँगा और इसको मैं mirror कर सकता हूँ m i enter select object enter 0,0 और 0,10 so friends जिनको यह commands अभी समझ नहीं आ रही है इन commands की मैंने अलग से videos बना रखे हैं tutorials बना रखे हैं वहाँ से इन commands को सीख सकते हैं okay और यहाँ पे drawing को apply कर सकते हैं so अभी मेरा यह complete हो चुक है यह वाला slot मेरा complete हो चुक है okay so इसके बाद अभी देखते हैं मुझे और क्या बनाना है देखे एक line दे रखे हैं इस circle के tangent के साथ circle का radius कितना है 20 है और इसकी dimensions भी दे रखे हैं मुझे यह देखे यहां से center point से यहां तक का distance कितना दे रखे है 1.5 और इस center point का distance यहां से कितना दे रखे है 56.5 last line से 56.5 दे रखे तो अगर मैं origin से इस point की value y में calculate करूँ तो 26 minus कर दूँगा तो 56.5 से 26 minus कर दिया तो left कितना बज़े 30.5 तो center के coordinates कहेंगे x 1.5 y 30.5 तो मैं यहां पर circle ले लेता हूँ 0,0 sorry कितना आ जाएगा 1.5 x की value और y की value है 30.5 तो आप देख सकते हैं यह point आ गया और radius मैंने ले लिए हैंपर 20 z enter a enter apply करते हैं so इस तरह से मेरे पास यह एक circle आ गया एक circle मेरे पास और दे रखे है 3.25 का जिसकी dimensions यहां पर 63 दे रखे है last line से so last line से अगर मेरे पास 63 दे रखे है origin मेरे पास यह है origin से last line की value यहां तो कितनी दे रखे 26 तो 63 से अगर मैं 26 को minus कर दूँँगा तो left कितना बचा 37 it means y में कितनी value आगे मेरी 37 और x में कितना आगे minus 12.5 यह जो आ रहा है मेरे पास so इस circle का जो center है वो मुझे मिल जाएगा circle की coordinates क्या होगे c enter minus 12.5,37 और radius कितना है 3.25 okay so यह circle भी मेरा बन गया यह circle भी बन गया okay so इसके साथ और देख लेते हैं क्या है हमारे पास आप देखें यहां पर मेरे पास एक और radius दे रखे है 16.5 का इस circle के tangent के साथ और इस circle के tangent के साथ तो इसको मैं किस तरह से बनाऊँगा मैं कि ट्रक वो c Enter, TTR, again so यह मेरा पास एक tangent हो गया और यह मेरा पास एक tangent हो गया और circle कितना है 16.5 का तो यह मेरा पास एक circle हाजएगा इसे मैं trim कर लेता हूँ मुझे क्या क्या चाहिए, ये नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ यही आर्क चाहिए और यहां से मुझे ये चीज़ चाहिए, तो ये trim नहीं हो रही है तो उसके लिए मुझे अभी line चाहिए, तो line बनाने के लिए मुझे अभी क्या करना पड़ेगा मेरे पास reference में एक center line दे रखी है, तो center line में एक circle दे रखे है मुझे किस center से मुझे एक line लेनी है, और इस center line पे एक circle भी दे रखे है मुझे जिसका distance मेरे पास कितना है, 20 गा, और angle कितना दे रखे है, 30 गा तो मैं circle ले लेता हूँ, c enter, add the rate, 20 की length है मेरे पास, less than angle 30 मेरे 90 से minus हो रहे है, तो angle कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा so point उसने क्या किया, last point वह वाला pick किया, so add the rate जब भी हम कहीं भी लगाते है तो वो हमेशा ही relative में चला जाता है, relative मतलब last point से वो value pick कर लेता है so मुझे क्या करना पड़ेगा, c enter, मैं यहाँ पर एक rough circle लगा लेता हूँ, 0,0 से ठीक है, जैसे कि यह मैंने एक circle लगा लिए, roughly circle लगा है, ताकि last point मेरे यही रहे और यहीं से value pick करनी है, so मैं करो c enter, add the rate, 20 length है, मेरे पास less than angle, मेरे पास कितना आगे, 60 so आप देख सकते हूँ, point उसने वह वाला pick किया, अब dia मेरे पास आगे 10, so 10 यहाँ पर dia लिया मैंने, radius कितना आगे 5, तो 5 मैंने value pick कर ले, इस circle को मैं erase कर सकता हूँ, मुझे इसकी need नहीं है, okay, so यहाँ से मैं कर रहा हूँ, 0,0 और इस point से मैं इस line को join कर रहा हूँ, मैं एक line ले लिए extra, ताकि मैं इसको extend जब करूँ, तो यह extend हो जाए, और extend होने के बाद मुझे एक, so join होने के बाद मेरे को तीनों का एक single point मिल जाए, जहाँ पर यह तीनों intersect हो रहे हैं, okay, so यहाँ पर क्या करूँगा अभी मैं, l enter, यहाँ से इसके मुझे tangent लेना पड़ेगा, so यहाँ से मैं tangent लेके चल रहा हूँ, और यहाँ से भी मैं tangent ही लेके चल रहा हूँ, तो इसके भी मैं tangent कर देता हूँ, 10 enter, 10 to किसके, इसके, और इसी line को मैं extend भी कर सकता हूँ, so मैंने इसको extend कर दिया, तो आप देख सकते हो, अभी भी यह point join नहीं होए है, तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, move कर लेता हूँ, ताकि यह दोनों को मैं extend करके इनका intersection point निकाल सुकूँ, तो मेरा यह intersection point आ गया, तो अब इसमें और क्या करना है मुझे, इस intersection point से इस circle के tangent पर एक line लगानी है, तो यह मेरे पास तीन lines आगी है, अभी इसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक center पर एक circle दे रखा है, तो circle का radius कितने है, 10 mm, so 10 mm circle का radius है, तो c enter again, ttr, तो यह tangent आगया, यह tangent आगया, radius कितना है मेरे पास, 10 curve, so मैं यहाँ पर इसको trim कर लूँगा, जो जो मुझे नहीं चाहिए, तो आप देख सकते हो, यही curve मेरे को मिल रहा है, तो यह मेरा curve बन रहा है, मैं यहाँ से क्या करूँगा, इसको trim कर लूँगा, तो intersection point मेरे यही रहेगा, trim किसलिए करना है मुझे, because मुझे यह dotted line चाहिए, तो मैं dotted line के लिए क्या करूँगा, इनको मैं trim कर देता हूँ, और यहाँ से में करता हूँ, line को अलग से join कर देता हूँ, तो मेरी अलग lines हो जाएंगी, तो इनको मैं अलग से dotted बना सकता हूँ, तो यह इस में जाके मैं load करूँ, dotted line कोई भी आप choose कर सकते हो, so मैं यह वाली dotted line या कोई भी dotted line आप choose कर सकते हो, मैं यह वाली dotted line choose कर लगता हूँ, okay, and तीनों को select किया, तो आप देख सकते हो, यह मेरी जो lines है, यह सारी dotted में आ जाएंगी, so E enter, इनका कोई काम नहीं है, तो मैं erase कर दूँँ इनको, इस circle का भी कोई काम नहीं है मेरे पास, so इसको मैं क्या कर रहा हूँ, tangent कर रहा हूँ, और मेरे पास यह भी circle dotted है, तो इस circle को मैं dotted बना लेता हूँ, select the circle, select the dotted line, enter, and escape, so अब देख सकते हूँ, यह जो मेरे hook है, यह complete हो चुकी है, so अभी मेरे काम क्या रहा है, अभी मैंने यह rectangle बनाना है, so rectangle के लिए मेरे पास, यहां से कितना distance रहा है 20 गा, और नीचे कितना distance रहा है 26, so मैं एक line लोंगा 0,0, और minus 20,0, और minus 20,26 से में यह rectangle बना लोंगा, so L enter 0,0, minus 20,0, minus 20,26, minus 20, minus 26, sorry, minus 20, minus 26, so यह आगया, and again add the rate, आप add the rate भी भी उस कर सकते हूँ, increment में उस कर सकते हूँ, 45,0, so मैंने यह ले लिया, add the rate 0,80, यह आगया, add the rate minus 45,0, यह आगया, और add the rate minus 45,0, यह आगया मेरे पास, और again अब मैं इसे क्या करूँगा, यहां से इसको join कर दूँगा, यह वाली line को मैं, erase कर लेता हूँ, और इनको join कर लेता हूँ, यह जो मेरे पास lines आ रही है, so यह एक object बन जाएगा, okay, so अभी यहां पर मैं, इसको भी trim कर लेता हूँ, और अभी मैं dimensions लेकर देख लेता हूँ, so dimensions किस तरह से आ रही है मेरे पास, यह मेरे पास main origin था, और इसकी end line से मेरे पास distance कितना रहा है, 26, तो मैं बिल्कुल सही कर रहा हूँ, इसका भी distance चेक कर लेते हैं, तो मैं बिल्कुल सही कर रहा हूँ, अब यहां से इसका distance भी चेक कर लेते हैं, यहां से इसका distance भी चेक कर लेते हैं, यहां से यहां तक का distance कितना था, 20 था, बिल्कुल सही कर रहा है हम, और इसके बाद यहां से यहां तक का distance कितना आ था मेरे पास 63 almost आई कर रहे थे हम तो यहां से origin से यहां तक का distance कितना आ गए मेरे पास 12.5 अब इसके बाद एक center मेरे पास यह आ रहा है तो इसका distance भी था मेरे पास कोई नो कोई तो यह distance था मेरे पास तो यहां से मैं यह कर रहा हूं इस point से लेकर इस circle के center का distance तो यहां से लेकर अब इस circle के center का distance मेरे पास कितना आ रहा था 1.5 तो मैं बिल्कुल शाही कर रहा हूं again मेरे पास distance आ रहा है इस point से लेकर यहां तक का distance कितना रहा था मेरे पास 56.5 तो मैं बिल्कुल सही कर रहा हूँ, इसके बाद मेरे पास क्या है, radius ने सारे, so radius में select कर लेता हूँ, radius मेरे पास एक ये वल आ रहा है, एक radius मेरे पास ये वल आ रहा है, और इसमें आपके पास एक radius आ रहा है, एक radius ये वल आ रहा है, एक radius ये वल आ रहा है, एक radius मेरे पास ये ला रहे हैं और इसमें और क्या क्या है और नेक्स मेरे पास यहां पर डायस देख रखे हैं तो मेरे पास एक डाया यह दे रख है एक डाया मुझे यह दे रख है और एक डाया मुझे यह दे रख है तो अभी डाया मुझे यह दे रख है तो अभी डाया मुझे यह दे रख है यहां से मैंने यह भी dimension ले लिए यह सारी dimensions और मेरे पास की dotted lines भी आगी है अभी angle रहा है मेरा एक okay so angle के लिए मैं के करूँगा यहां पर इस line से इस line तक कर distance कितना रहा है मेरे पास so यह line नहीं है मेरे पास यह dimension line है मेरे पास so actually मुझे line लेने पड़ेगी 0,0 और 0,10 so मैं यहां से angle ले लूँगा so यह मेरे पास एक line आ रही है और यह line आ रही है इन दोनों के बीच के angle कितना रहा है 30 degree so मेरी almost सारी dimensions भी मैंने ले लिए है और drawing मेरी complete हो चुकी है okay so अभी यहां पर मेरे पास dot आ रहा है तो मैं d enter करके modify कर लेता हूं यहां पर किस तरह से change करना हुझे periods में जाना text height increase करनी है यह decrease भी कर सकते है आप जैसे आपको required रहेगा सब्सक्राइब करनी है तो इस तरह से आप इसे चेक कर सकते हो तो यह देख लिए रहे आपका यहां पर भी भोटी आ रहे ओके so friends यह drawing हमारी complete हो चुकी है next जो मारी drawing है वो भी हम देख लेते हैं किस तरह से हमें उसे बनाना है so next drawing है मेरे पास यह वाली so इसमें भी same उसी तरह से है किस तरह से मुझे origin लेना है किस तरह से हमें यह सारी चीज़े बनानी है और क्या क्या मेरे पास dimensions दे रहे हैं कहां कहां से मुझे radius और बाकी चीज़े लेनी है ठीक है तो मेरे पास सबसे पहले आ रहा है यह origin तो यहां से origin से देख लिजिए circle क्या रहा है आपके पास 245, 240 का die आ रहा है आपके पास तो यहां से आप circle ले लोगे एक और again 60 के distance पे एक circle और दे रखा जिसका radius आपको दे रखा है 300 का और same origin से आपको distance दे रखा है y में 180 और x में कितना दे रखा है 260 का तो यह भी चीज़ आपके बन जाएगी तो c enter dtr करके यह भी बन जाएगा यह भी बन जाएगा यह भी चीज़ बन जाएगी उसके बाद यह slowdown बना लेंगे तो फटा फटा हम यह से भी बना के देख लेते हैं किस तरह से हम यह से बनाना है तो मेरे पास center यह रहेगा जहां से मुझे सारे distance दे रखे हैं तो मैं के करूँगा अभी start में new drawing open कर लेता हूं तो c enter 0,0 डाया दे रखे है 240 का z enter a enter तो आप देख सकते हो यह मेरे पास आगया अभी मेरे पास क्या दे रखे है आप देख सकते हो 60 का distance दे रखे है जिसका center point यह है circle का जो center point है वो यह है तो origin से कितना distance हो जागा 60,0 तो radius कितना आएगा 300 तो c enter 60,0 radius कितना आगा 300 तो यह चीज़ बनगी मेरे पास next मेरे पास क्या आएगा अभी अब मुझे यह चीज़ बनानी है तो distance जो दे रखे है पहले उनको आप check कर लिज़े okay so यहाँ पर origin से कितना distance आजाएगा आपका x मेट माइनस 260 है इस सेट जा रहा है तो माइनस आजाएगा और y में कितना 180 तो हम c enter करेंगे और माइनस कितना आजाए 260 और y में कितना आजाए 180 तो माइनस 260,180 okay so यहाँ पर अभी क्या आएगा आपके पास radius कितना 20 का तो radius मैंने ले लिया 20 का okay so अब इसके reference में यह सारे drawings बना सकता हूं जो मेरे को यह वाले curve चाहिए तो आप देख सकते हो यह मेरे पास एक curve आ रहा है तो यह curve किस तरह से बनेगा 360 का radius दे रख है तो again c until ttr लगेगा यहाँ पर so यहाँ पर क्या आएगा गे टेंजेंट है और गेंजेंट है और radius कितना आएगा 360 का यह गलत आगया थोड़ा सा c until ttr मुझे यहाँ पर radius की selection और tangent की selection बहुत important है मेरे so tangent मेरे को बाहर वाले select करना है यहाँ पर so 360 का radius ले लेता हूँ तो आप देख सकते हो इस तरह से आपके पास यह चीज़ बन जाएगी से आप trim कर दीजिए तो यह आर्क आ जाएगी आपके पास next क्या है यह वाली आर्क मुझे बनानी इसका radius कितना दे रख है 300 का तो मुझ बाहर वाली आर्क और अंदर वाली tangent को सिलेक्ट करना पड़ेगा c enter ttr so मैं बाहर वाली tangent सिलेक्ट कर रहा हूँ और अंदर वाली इसके tangent को सिलेक्ट कर रहा है 300 का so आपके पास यह आर्क भी बन जाएगी tr double enter इसे trim कर दीजिए so यह चीज़ आपकी बन जाएगी तो आप द चुका है base part मेरा complete हो गए अब मैं उपर वाला part बना लेता हूँ so यहां से मेरे पस क्या distance दे रखा है दिखिए एक distance दे रखा है यह line का कितना distance दे रखा है 442.5 का और line की width है वो मेरे पस कितनी दे रखी है 150 150 का dia दे रखा है यह dia इसलिए दे रखा है because यह 3D की 2D image है मेरे पास तो अगर आप इसको 3D में बना के देखोगे तो यह actual में dia ही निकलेगा okay so dia मेरे पास दे रखा है तो मैं centric line लेके 75 75 offset करके इसे बना सकता हूँ okay so यहां से मैं एक line ले ले लेता हूँ 0,0 से 0,442.5 तक और यहां से मेरे पास इस line का offset कितना आ जाएगा इस line से मैं एक line मैं ले लूँगा add the rate 75,0 okay और इसको मैं mirror कर लेता हूँ यहां पर इसको मैं mirror कर लेता हूँ इस line को 0,0,0,10 यह मेरे पास आ गया अब यहां पर और देख लेते हैं क्या चीज़ है मेरे पास अब देखिए यह line तो मेरे पास complete होगी है अब यह जो distance मुझे create करना है यह कितना अबर करका 37.5 तो मैं इसे offset कर लेता हूँ ओ enter 37.5 तो मैंने इसे offset कर लिया इस line को भी और इस line को भी मैंने offset कर लिया मैं इसे जॉइन करकी भी offset कर सकता हूँ, तो आप जॉइन करके ही offset करना मैंने नहीं किया यहाँ पर, जो मैं यहाँ पर इस line को जॉइन कर रहा हूँ, जो कि मुझे required है, जो मैं इस line को जॉइन कर रहा हूँ, नेक्स मेरे भास क्या दे रखा है, देखिए, 120 के एक और distance दे रखा है, तो इस line को मैं 60 और 60 offset कर लूँगा, ताकि मेरे को एक reference मिल जाए, आर्क लगाने के लिए, तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, offset कर रहा हूँ, 60 mm दोनों side, तो इस line को मैं दोनों side offset कर लूँगा, और C enter TTR लगाँगा, यहाँ पर, जो मेरे पास, यह circle दे रखा है, यहाँ पर यह आर्क दे रखी है, तो 156 की आर्क है, तो C enter TTR, यह tangent है मेरे पास, और यह tangent है, और radius कितना आगे, 156 का, तो आप इसे trim कर दीजिए, जो जो required नहीं है, आपके पास, तो यह चीज़ मेरे पास required नहीं थी, मैंने इसे trim कर दिया, next मेरे पास, यह वली R का, तो यह वली R का, radius कितना दे रखा है, 460, तो 460 दे रखा है, तो यह वला एक tangent आजएगा मेरे पास, और एक यह tangent आजएगा, तो C, Enter, TTR, तो एक tangent आजएगा मेरे पास, यह वला, और एक tangent आजएगा मेरे पास, यह वला, और radius कितना दे रखा है, 460 का, तो आप देख सकते हो, यह भी मेरे पास curve बन गया, तो मैं इसमें trim कर लेता हूँ, यहाँ से, जो जो मेरे पास extra part बच गया है, ठीक है, तो आप देख सकते हो, यह चीज मेरे पास complete हो चुकी है, तो मैं अभी क्या करूँगा यहाँ पर, जो जो मुझे required नहीं है, मैं उसे erase कर लेता हूँ, trim कर लेता हूँ, तो यह चीज मेरे पास complete हो चुकी है, ठीक है, इसको भी मैं trim कर लेता हूँ, यह चीज आपके पास complete हो चुकी है, अभी और क्या चीज है मेरे पास, यहाँ पर एक आपके पास radius दे रखा है, fillet दे रखी है 15 की, तो मैं यहाँ पर fillet ले लेता हूँ अभी, तो fillet कितने किया 15 किया तो यहाँ पर मैं fillet ले लेता हूँ f enter r enter 15 और m enter for multiple times दोनों side मैं fillet लगा लूँगा तो आप देख सकते हैं यह fillet लगी मेरी एक और इस side भी मेरे पास fillet है तो इस side में fillet लगा लूँगा यह भी fillet होगी तो इस line को मैं join कर लूँगा यहां से तो next मेरे पास क्या है अभी again मेरे पास यहां से line दे रखी है 210 की तो इस line को मैं offset कर सकता हूँ जिसका distance मेरे पास कितना दे रखा है 120 का तो यहां पर मैं क्या करूँगा 120 की एक line लूँगा l enter इस center point से मैं एक line लूँगा और thon कर लेता हूँ यह नहीं भी करूँगा तो भी चलेगा add the rate 0,120 यह line आगे मेरे पास next मेरे पास sorry 120 ने 210 की है so control z add the rate 0,200 10 यह length आगे मेरे पास so यहां पर add the rate 60,0 because length कितनी है 120 की है तो मैं इसको mirror कर लेता हूँ 0,00,10 तो आप देख सकते हूँ यह चीज मेरी यहां पर बन गई है इसको मैं join कर लेता हूँ यह मेरे जॉइन होगी है next मेरे पास क्या है अभी यह distance दे रखे आपको चैंफर दे रखे है 15 की 15 into 45 का मतलब क्या है x में distance भी 15 है य में बी distance कितने 15 है यहां पर में chamfer लगा लुँँ इस line को मैं 15 mm offset करने के बाद इसको मैं chamfer कर दूँगा तो मैं offset कर लेता हूँ 15 mm और यहां से मैं इस line को join कर लेता हूँ हा से c h e enter chamfer लगा लेता हूँ मैं angle के साथ angle कितना दे रखे 45 और length कितनी दे रखिये 15 की और angle कितना दे रखिये 45 का और M enter for multiple times तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरी chamfer जो हो apply हो जाएगी आपको मैं dimensions भी calculate करके दिखा दूँगा okay friends so इसी के साथ यहाँ पर भी fillet दे रखिये कितनी दे रखिये 15 की fillet दे रखिये so इसको मैं offset भी कर लूँगा अभी 60 mm so यह भी मेरे पास आजएगा E enter इसको मैं erase कर लेता हूँ और F enter, R enter 15 का radius है M enter for multiple times so इसको मैंने fillet कर देना है भी so यह भी मेरे पास complete हो गया okay यह hook मेरी complete हो गया so इसकी अब dimensions check कर लेते हैं क्या के dimensions आ रही है हमारे पास सबसे पहले मैं आपको chamfer की dimensions दिखाता हूँ chamfer की dimensions किस तरह से आ रही है so मेरे पास अभी क्या distance आ रहे यहां से यहां तक का distance कितना रहे 15 और 15 का 15 into 45 को मैंने आपको बताया था X और Y में दोनों में same distance आता है तो आप देख सकते हो X में भी distance कितना रहे 15 आ रहे और Y में 15 आ रहे Ctrl Z करके मैं इसके angle भी check कर लेता हूँ तो angle कितना रहे यह angle चेक कर लेते हैं यहां से यहां तक का angle कितना रहे मेरे पास 45 degree आ रहे so it means हम बिल्कुल सही कर रहे हैं यहां से यहां तक का distance भी check कर लेते हैं यहां से यहां तक का distance कितना रहे मेरे पास 120 आ रहे so it means हम सही कर रहे हैं यहां से यहां तक का distance भी check कर लेते हैं मेरे पास कितना रहे 150 आ रहे तो बिल्कुल सही कर रहे हैं इसके बाद हमारे पास all distance क्या है यहां से मेरे पास 2 circle थे, एक circle का center यह था और एक circle का center यहां से था, यह circle का center था, तो इन दोनों का distance देख लेते हैं, कितना आ रहा है मेरे पास, 60 आ रहा है, okay, so it means हम बिल्कुल सही कर रहे हैं, next मेरे पास क्या था, इस point से लेकर, इस point तक का distance मेरे पास, y में कितना था, 180 था, तो वह भी check कर लेते हैं, भी कितना रहा था मेरे पास, 180 आ रहा है, इस नहीं मेंस हम बिल्कुल सही कर रहे है, next मेरे पास क्या है, य वाला distance है, so य वाला distance भी कितना रहे, 260, कर लेती है 260 आ रहे कितना रहे है सो मेरे पास 260 रहे है ओके, इसके बाद अभी और क्या चीए मेरे पास, यहां पर और रडिस चेक कर लेते हैं, बाकी जो मेरे पास रडिस आ रहे हैं, एक रडिस आ रहे हैं मेरे पास, यह वाला तो इसका रडिस 360 आ रहे हैं, इसका रडिस कितना रहे हैं, I think 300 है, 300 आ रहे हैं, इसका रडिस कितना ह हमारे पास यह I think 156 था और यहां से यह कितना था I think 460 था, so हम बिल्कुल almost सही कर रहे हैं, और यह fillet कितने के लगाई थी हमने 15 के लगाई थी, तो 15 के हमारे पास fillet लग रही है, so यहां से भी हम fillet देख लेते हैं, fillet कितने के लगाई 15 के ही आ रही है, और इसके बाद हमारे पास distance कितना आ रहे है, so यह वाला distance आ रहे हमारे पास, यहां से यहां तक यह distance आ रहे, so comma 8 आने के लिए आपने d enter करना है, so d enter हम कर लेते हैं, यहां पर modify, primary units में जा के आप इसमें period कर दोगे और इसकी text की height increase कर दोगे, symbols and commas में चले जाओगे, तो यहां पर भी इसकी height increase कर दोगे, और text जो है आपने ISO standard में रखना है, okay करोगे, set current close, तो आप देख सकते हैं, इस सभी की height जो है, वो increase हो जाएगी, और यहां पर जो commas आ रहे थे, वो भी हट जाएंगे, so commas कहां पर आ रहा है, 37.5 में commas आ रहा था, वो हट गया है, so यहां पर भी मैंने angle और distance भी चेक कर लिए, यह भी बिल्कुल सही आ रहा है, इसका एक और distance है, इसकी height कितनी है, 120 थी आई थी, 210 थी स्वरी, so 210 आ रही है, देख लेते हैं, चेक करके, 210 ही आ रही है, और यहां से distance चेक कर लेते हैं, यह कितना रहा है, 442.5 यहां तक कर, so यह भी चेक कर लेते हैं, एक बड़ी, origin से ही यहां तक कर distance कितना रहा है, आप देख सकते हैं, 442.5 ही आ रहा है, और कौन सा distance दे रखे आपको, 262.5, इस line से यहां तक कर distance कितना दे रहा है, 262.5, so मैं चेक कर लेता हूं अभी, इस line से, इस line तक कर distance कितना दे रहा है, 262.5, so friends, almost हम बिल्कुल सही कर रहे हैं, हमने सारी drawing बना लिया है, और dimensions भी हमने ल आ सकते हो, अगर आपने यहां पर gradient apply करना है, इसे थोड़ा सा अगर आप modify करना चाहते हो, तो आप इसे modify भी कर सकते हो, जैसे मान लिजए अगर आप इसमें gradient apply करना चाहते हो, तो hatching में चला जाओगे, so hatching में यहां पर मेरे पस gradient की option आती है, gradient का मतलब है color, so different different color मैं यहां यूँ चूज कर सकता हूँ, gray और यहां पर और भी light gray, so मैं यहां पर यह भी color चूज कर सकता हूँ, okay friends, तो आप इस तरह से modify भी कर सकते हैं, तो आप मैंने metallic इसको color दे दिया है, तो इस तरह से आप इसे modify कर सकते हैं, so dimensions भी मैंने modify कर लिए है, और मेरे इसमें gradient भी apply करके, इसको touch दे दिया है, तो आप इस तरह से इसको बना सकते हैं, okay friends, so I hope आपको यह दोनों exercise अच्छे से समझ में आगी होंगी, जो जो मैं यहां पर चीजी apply करता हूँ, जैसे मैंने dimensions edit करनी होती है, यह hatching apply करता है, तो I hope आपको उसका use पता चल गया होगा, किस तरह से वो use करत हैं, और किस तरह से हम drawings को पढ़ते हैं, और किस तरह से drawing start करते हैं, okay, so friends, I hope आपको यह दोनों drawings अच्छे समझ में आगी होंगी, आप इसकी practice कीजिए, try कीजिए, और अगर कोई doubt आता है, तो comment box में आप पोच सकते हैं, okay, thank you.